वेलकम आप सबका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो के अंदर जो शुरू करने वाले हैं वो है जो हम थर्ड वीडियो आ रही है इसके अंदर प्रीवियस प्रीवियस ईयर्स के जो एग्जाम है CGL के 8 अगस्त 2017 को सेकंड शिफ्ट में जो हुआ था उसको हम डिस्कस करेंगे। English Grammar के सेगमेंट को हम डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले वाली जो दो वीडियो हैं, 8 अगस्त को जो फर्स्ट शिफ्ट का जो एग्जाम था मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं, उसका डिस्कशन हम कर चुके हैं। 5 अगस्त को जो फर्स्ट शिफ्ट में हुआ था उसको मैं डिस्कस कर चुका हूं। तो एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है SSC Previous Year exam करके, तो आप जाकर वहां पर उन दोनों वीडियो को देख सकते हैं। देखिए अभी लगभग 4 महीने हैं, तो इन 4 महीनों में अपनी तैयारी को और अच्छा करना तो प्रीवियस ईयर के जो सेट हैं वो उनसे बेटर कुछ नहीं हो सकता। आप ये जब कंप्लीट कर ले तो फिर मॉक टेस्ट की तैयारी कर लिए, तो ये बेस्ट वे है। क्योंकि ये चीज़ें जो होती है ना प्रीवियस ईयर के, क्या होता है कि एग्जाम में कभी-कभी प्रीवियस ईयर से जो क्वेश्चन है वो उठाकर सेम टू सेम पूछ लिए जाते हैं, और SSC तो ऐसा करता भी आया है, जैसे कि मैंने कल वाली वीडियो में बताया था आप लोगों को और क्वेश्चन दिखाया भी था। सेम आज वाली वीडियो के अंदर भी है, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो सेम एज it is पिछली वाले एग्जाम से उठ के आए हुए हैं। यहाँ पर सारे तो नहीं कहता, लेकिन एक दो एक दो तो आ जाते हैं। और देखिए एक दो एक दो क्वेश्चन का मतलब होता है दो चार नंबर, दो या फिर चार नंबर, और इसमें सिलेक्शन का बहुत मैटर करता है यहाँ पर। तो ये वाली चीजें जो हैं आपको एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प करेंगी। जिनकी तैयारी हो चुकी है उनके लिए और जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आपके सामने सारी चीजें आएंगी कि आपको पता चलेगा कि पी क्यू आर एस कैसे करते हैं, आपको फिलर्स पता चलेंगे, फिलर्स को कैसे किया जाएगा, आपको पता चलेगा सेंटेंस इंप्रूवमेंट कैसे करनी है, फिल इन द ब्लैंक्स आपके सामने आएंगे, direct indirect error, one word substitution, जो स्पेलिंग मिस्टेक है, सिनोनिम एंटोनिम्स, सारी चीजें जो है वो आपके सामने आएंगी। तो एक एग्जाम का पैटर्न आप लोगों को पता चल जाएगा, जो आप एक तरीके से उसके हैबिचुअल हो जाएंगे। और जब हैबिचुअल एक चीज के हुए होते हैं ना, तो एग्जाम जब जाते हैं तो हम हमें वो अपना अपना लगता है, हम वहां पर इतने घबराते नहीं हैं। क्लियर? तो आज स्टार्ट करते हैं। तो आपके सामने जो दो क्वेश्चन है, फर्स्ट आपको ही ट्राई करना है, जैसा मैं हमेशा अपनी वीडियोस में या पिछली दो वीडियोस में कहा है मैंने कि आप ही पहले ट्राई करेंगे फिर मेरा काम होगा करवाने का। तो दोनों ही एरर है। चलिए एक बार स्टार्ट करिए। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। देखिए ये जो दोनों एरर हैं, अरे भैया ये रहे, हाँ शुक्र है यही हो गया, चलो कि दोनों जो एरर हैं पहले की बात कर लेते हैं, दोनों को एक साथ नहीं करते हैं। Hardly had I reached the exhibition where I learned about the major robbery, no error. देखिए कुछ एक चीजें होती हैं हमें English Grammar में ध्यान रखनी होती है। English Grammar में कुछ चीजें होती हैं कि हार्डली के साथ एक पेयर चलता है, नो सुनर के साथ एक पेयर चलता है, तो ये वाली चीजें होती है ना हमें ध्यान रखनी होती है। हार्डली के साथ क्या पेयर चलेगा, नो सुनर के साथ क्या पेयर चलेगा, हार्डली के साथ वैन का पेयर चलता है, नो सुनर के साथ टी एच ए एन वाला पेयर चलता है। तब दो सेंटेंस दो सेंटेंस जब जोड़े जाते हैं इन दोनों चीजों से, तो वहां पर हार्डली के साथ वैन लगाएं, नो सुनर के साथ वहां पर देन लगाएं। तो जरा आप ये देखेंगे, hardly had I reach the exhibition where, ये रहा, अरे वैन आना था, तो दिक्कत कहाँ आई, सेकंड सेंटेंस में आई। तो देखिए कईयों को क्या होता है ना कि सर हमें इंग्लिश क्या बिल्कुल डीप से जानी होगी। देखिए कुछ चीज़ें आप पहली बार तैयारी करने बैठे हैं, आपको कुछ नहीं पता, तो ये चीज़ें आप दे, देख के जाइए। आप एग्जाम देने की जा रहे हैं, सोच रहे हैं, तो ये चीज़ें तो आप देखिए अपने पास रखिए कि हार्डली के साथ वैन आता है, नो सुनर के साथ है ना। मैं ये नहीं कहूँगा कि भाई साहब कोई ज़रूरत नहीं होती डीप में जाने की, डीप में जाने की जरूरत पड़ती है क्योंकि समझ आती है। जैसे पी क्यू आर एस है वो समझ के साथ होते हैं, फिल इन द या फिर कहीं जो फिलर्स हैं वो समझ के साथ होते हैं, तो ये समझ की जरूरत होती है। लेकिन कई कई चीज़ों में जैसे ये वाली चीज़ होगी, ये ट्रिक से चल जाती है, या फिर ये छोटे मोटे रूल होते हैं याद, इनसे चीज़ें आपको नंबर गेन हो जाते हैं यहाँ पर और टाइम बचा देते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ टाइम बचा देते हैं। आगे देखिए जरा, No sooner did I, did the sun rise when we resumed the journey after having a hasty breakfast। तो यहाँ पर देखा आपने, मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा ना, नो सुनर के साथ टी एच ए एन वाला पेयर पेयर चलता है, तो टी एच ए एन लगाओ भाई। समझ में आया ना क्या दिक्कत है? हार्डली के साथ वैन का, नो सुनर के साथ वैन का। देखिए चार नंबर के क्वेश्चन था, दोनों के दोनों चार नंबर के क्वेश्चन थे। टाइम कुछ सेकंड भी नहीं लगते यहाँ पर। मतलब आपने देखा कि यार सेकंड में एरर है, फर्दनी सेकंड मारा, यहाँ पर आपने देखा सेकंड में एरर है, सेकंड में कर दिया, टाइम भी नहीं लगा यहाँ पर, तो आपके चार नंबर बन गए एकदम से। तो इन चीजों को थोड़ा सा ध्यान रखिए। अच्छा करिए जरा इन दोनों क्वेश्चंस को, थर्ड एंड फोर्थ को एक बार अपनी तरफ से। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने खुद करने की कोशिश की होगी। चलिए थर्ड क्वेश्चन करते हैं। थर्ड क्वेश्चन कहते हैं, he dash to the problem of air pollution in his speech. कोई भैया कोई बंदा स्पीच दे रहा है और कोई दिक्कत है एयर पोल्यूशन की, उसने अपनी स्पीच में क्या किया है ये हमें देखना है। क्लियर? तो जरा आपके सामने जो ऑप्शन है वो देखिए। अवर्टेड, अवर्टेड का मतलब होता है, अरे कहाँ जाते हो, अवर्टेड का मतलब होता है टाल देना। एडवर्टेड, देखिए ये वाले जो क्वेश्चन है ना, ये आपके एक तरीके से देखे जाए तो वो कैप के ऊपर डिपेंडेंट है। एडवर्टेड, एडवर्टेड का मतलब होता है उस चीज को उल्लेखित करना, शामिल करना उस चीज में। तो he adverted to the problem of air pollution in speech. Appropriate यहां पर ये लगता है। तो यहां पर जो आप देखोगे तो यहां पर सेकंड ऑप्शन जो है वो राइट रहेगा। एक्सक्लेम्ड, यार एक्सक्लेम्ड में आप किसी का आश्चर्यचकित नहीं हो रहे हो ना किस चीज को, आप उस चीज को शामिल कर रहे हो अपनी स्पीच के अंदर। क्लियर यहाँ पे? अच्छा फोर्थ में देखते हैं। फोर्थ में कह रहा है Rohan is so magnanimous that everyone is always dash to help him in his project. मतलब बहुत दयालु है, बहुत उदार है मोहन, तो इसलिए भैया जो बंदा दयालु होगा उसके लिए लोग क्या करेंगे भाई, इच्छुक होंगे ना उसकी हेल्प करने के लिए। जरा आओ रिलेक्टेंट, रिलेक्टेंट का मतलब होता है अनिच्छुक, इग्नोरेंट। हर कोई इग्नोरेंट थोड़ा करेंगे, तो दो ऑप्शन तो वैसे कट गए यहाँ पर है, तो इसका ईगर ही है। ईगर क्या मतलब होता है? इच्छुक। इंथुसियास्टिक का मतलब होता है उत्साहित, उत्साहित करना नहीं करना है ना हमने, ईगर करना है। तो यहां पर आ गया सामने फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट आपका ऑप्शन क्लियर हुआ। तो ये वाले जो दो क्वेश्चन थे वो एक तरीके के समझ पे, वोकैब के ऊपर ये डिपेंडेंट है, तो आपको यहाँ पर चीजों का ध्यान रखना है। क्लियर? आ जाए आगे फिफ्थ और सिक्स्थ जो क्वेश्चन है वो है वोकैब, यानी आपको सिमिलर वर्ड ढूंढने हैं आपको। एक बार जरा खुद कोशिश करिए।
ओके, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने खुद कोशिश की होगी करने की इन दोनों क्वेश्चन की, और <laughs> ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग फ़ोन यूज़ नहीं कर रहे हो एक्स्ट्रा इन क्वेश्चंस को करने की। देखिए आप, आपको पता चलेगा कि किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं। ओके, फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है सुक्यूलेंट। सुक्यूलेंट का मतलब होता है जूसी, ठीक है, जूसी। तो जूसी है तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन चमक ही रहा है थर्ड, क्लियर। यहाँ पे, यहाँ पर है कांग्रेगेशन। कांग्रेस, कांग्रेगेशन का मतलब होता है इकट्ठा होना, इकट्ठा होना, एक तरीके का संगठन बनाना। तो संगठन बनाना तो इसकी डिस्कशन अटेंशन नहीं हो सकते। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब होता है सिकुड़ना, सिकुड़ना नहीं है, assembly is the right answer. Congregation का मतलब हो गया यहाँ पर असेंबली, यहाँ पर इसका सही आंसर है। क्लियर हुआ, ये हो गया फिफ्थ और सिक्स्थ। अच्छा, सेवंथ और एट जो है वो है अपोजिट वर्ड, यानी ये जो वर्ड है इसका अपोजिट यहाँ पर दिया है, ये जो वर्ड है इसका अपोजिट यहाँ पर दिया है। एक बार जरा खुद ट्राई करके देखिए आपको हो रहा है नहीं हो रहा। ओके, चलिए करते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने कर रहे होंगे, जो मैं कह रहा हूँ वो कर रहे होंगे, बेटर है। देखिए उससे चीजें ज्यादा ग्रैब होती हैं। अच्छा, पहला जो कौन है, पहले जो यानी सेवंथ पे चलते हैं। सेवन का है एवेनेसेंट। एवेनेसेंट का मतलब होता है एक तरीके का मतलब क्षणभुर, मतलब थोड़ी सी देर का, थोड़ी सी देर का। तो इसका आपको विपरीत ढूंढना है। देखिए फ्लीटिंग, इरेटिक, इन दोनों का मतलब होता है क्षणभुर, मतलब थोड़ी सी देर का, स्थिर ना होना। इल्यूजिव, इल्यूजिव एक, एक तरीके का मायावी चीज है। तो ये, ये तीनों तो वैसे कट गया, तो इंटाइजिंग, इंटाइजिंग इसका अपोजिट हो गया। क्लियर यहाँ पे। अच्छा, अगला जो वर्ड है जो एट्थ है पेनेजेरिक। पेनेजेरिक, पेनेजेरिक का मतलब होता है प्रशंसा, बहुत ज्यादा प्रशंसा कर देना भैया, प्रशंसा। अब आप किसी की प्रशंसा करोगे उसका विपरीत क्या होगा, उसकी बुराई करोगे, तो बुराई के लिए यहाँ पर आपके सामने क्रिटिसिज्म, तो आपके सामने हो गया प्रशंसा का क्रिटिसिज्म। क्लियर हुआ? तो ये दो क्वेश्चन हो जाते हैं। ये आगे आपके सामने अगले दो जहां पर आप ईडियम्स करने वाले हैं, जरा करिए एक बार इनको। ओके, चलिए देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन है to put a spoke in one's wheel. Wheel का तो मतलब पता है ना, वो टायर हो गया, उस टायर में अपनी स्पोक, स्पोक का मतलब एक छड़, छड़ी जो है उस व्हील के अंदर डाल देना। अब सोचो जरा, अब होगा क्या इससे भाई, आप किसी के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हो ना, आप किसी के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हो। To put a difficulty in the way of progress, आप उसकी प्रॉब्लम, उसकी प्रोग्रेस में डिफिकल्टी पैदा कर रहे हो। तो ये हो गया आपके सामने इसका आंसर। ये वाली जो चीज़ें हैं मैंने इमेज के थ्रू आप लोगों को करवा रखी हैं, आप जाके प्लेलिस्ट में चेक करेंगे ना एडियम एंड फ्रेज करके, तो वहां पर मैंने इडियम्स को विद इमेज के साथ करवाया है ताकि आपकी याद करने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ जाए वहां पर। और बहुत ईजी वे से चीज़ें कर रहे हैं हम वहाँ पे, तो जाकर देखिए वहाँ, अभी नहीं जाना है, अभी तो वीडियो देखिए पूरी। अच्छा, टेंथ क्वेश्चन है, ये है at loggerhead. At loggerhead होता है किसी के साथ मतलब झगड़ा होना, तो to conflict with someone, to conflict with someone, ये भी मैंने इमेज के थ्रू करवाई है ये सारी चीजें। अब यहाँ पर वो इमेज मैं लेकर नहीं आया हूँ, आप जाकर देखिए, जा आ, मतलब आ, जाकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत ईजी वे में वो चीजें करवाई गई हैं, आप लोगों की हेल्प के लिए ही वो चीजें हो रही हैं वहां पर। क्लियर? अच्छा, आते हैं अगले क्वेश्चन पे। इलेवेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ जो है वो सेंटेंस इंप्रूवमेंट है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट जो ब्रैकेट में जो बोल्ड अक्षर में लिखा हुआ ना, उसको इंप्रूव करके आपको लिखना है। चलो करिए एक बार इलेवेंथ और ट्वेल्थ।
Okay, she is the wise, she is, she is the best and the wisest girl in the class. अब यहां पर SSC ने जो आंसर मार्क किया है वो है third, the best and the wisest, लेकिन गलत है। इसका आंसर आना है नो इंप्रूवमेंट। नो इंप्रूवमेंट कैसे? देखिए अगर आप किसी के पहले दो आर्टिकल यूज कर देते हो, the best and the wisest, अगर इसका मतलब कर देते हो ना तो वहां पर आप दो लोगों की बात कर रहे हो, एक लोग की, एक इंसान की बात नहीं हो रही है, ठीक है, दो इंसानों की बात हो जाती है क्योंकि ये अलग अलग आया जाता है, ये आर्टिकल का रूल है, ठीक है। वो अभी तक मैंने करवाया नहीं है सच्ची, मैंने आप लोगों को बताया नहीं कि मैंने प्रोनाउन जो है वो कंप्लीट होने वाला है। तो प्रोनाउन में बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को करवा दी है, gerund, past participle, present participle, तो ये चीज़ों को कैसे पहचानेंगे, इससे एरर, इसकी प्रैक्टिस मैंने अभी करवानी है। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को करवा दी है, वो जाकर देखिए, आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। ये आर्टिकल से रिलेटेड है, आर्टिकल कह लो या एडजेक्टिव कह लो, तो उनमें रिलेटेड आ जाती हैं चीज़ें। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आर्टिकल दा और दा दोनों अलग अलग लगाएंगे तो इसमें जो है वो प्लूरल मीनिंग चाहिए था, लेकिन प्लूरल नहीं है यहाँ पर, सिंगुलर है। तो सिंगुलर है तो सेंटेंस नो इंप्रूवमेंट में ही जाना चाहिए था, एक ही बात हो रही है, जो गर्ल जो है वो बेस्ट है, वही सबसे ज़्यादा समझदार है क्लास के अंदर, तो ये बात हो गई। अच्छा, इंप्रूव ट्वेल्थ क्वेश्चन में the people of Japan are wiser than America, ये वाला क्वेश्चन मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल से, बहुत ज़्यादा डिटेल से मैंने आप लोगों को करवाया हुआ है। प्रोनाउन के डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन मैंने आप लोगों को करवाया था, तो प्रोनाउन का आप जाके देखेंगे तो डेमोन्स्ट्रेटिव में आप जाके देखिए, वहाँ पर ये वाला जो चीज़ है देन वाला, देन के जो एरर है मैंने करवाए हुए हैं बहुत अच्छी डिटेल से, क्यों, किस लिए आएगा, क्यों रखेंगे, सारी चीज़ें बाकायदा मैंने डिटेल से बताई हैं, तो जाकर वो देखिएगा। अब यहाँ पर आंसर जो है वो ये है, wiser than those of America, those of America, those क्यों लगाऊंगा, देखिए आप कंपैरिजन कर रहे हो लोगों का, आप कंपैरिजन करते देखिए सब्जेक्ट का कंपैरिजन फिर भी बता देता हूँ, सब्जेक्ट का कंपैरिजन क्या चलता है, सब्जेक्ट के साथ चलता है, ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्जेक्ट के साथ चलता है। देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट बना है पीपल और यहाँ पर सब्जेक्ट कौन बना है, अमेरिका। आप अमेरिका का कंपैरिजन लोगों के साथ कैसे कर सकते हो भाई, जरा सोच कर देखो। अरे भाई आप हाइट का कंपैरिजन हाइट के साथ ही तो करोगे ना, ना कि हाइट का कंपैरिजन उसके साथ वेट के साथ कर दोगे। तो पीपल और अमेरिका का कंपैरिजन कैसे होगा? अरे पीपल जो है वो जापान के हैं, इसीलिए अमेरिका के भी तो पीपल होने चाहिए, अमेरिका के लोगों का कंपैरिजन होगा, जापान के लोगों का और अमेरिका के लोगों का कंपैरिजन होगा, तो इसलिए दोज लगाया जाता है। तो यहाँ पर दोज ऑफ, ये जो दोज है वो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है, ये पीपल को डेमोन्स्ट्रेट करेगा, इसकी तरफ इशारा करेगा, और दोज ऑफ ओ प्रीपोजिशन लगाएंगे, अमेरिका का इसका ऊपर अधिकार हो जाएगा। तो इसलिए दोज ऑफ, ये बहुत डिटेल से मैंने चीज़ें कराई हैं, बहुत एरर इसके ऊपर कराए हैं। तो ये जो अगर आपने वो वीडियो देखकर जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। चार नंबर के क्वेश्चन बहुत ईजी चीज़ है ये। अच्छा, अगला जो है वो आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, जरा करके देखिए एक बार। ओके चल करते हैं। थर्टीन जो है one skilled in telling stories, एक इंसान जो बहुत ज्यादा निपुण है कहानियां सुनाने में। अच्छा इसका क्या है, अरे क्या हो रहा है, हाँ इसका जो है रिकाउंटर, रिकाउंटर जो है इसका हो गया आंसर। रिकाउंटर का मतलब होता है जो कहानियां सुनाने में अच्छा हो। टायरो होता है मतलब एक तरीके का तुच्छ वो है। फेनेटिक, वेंट्रल, वेंट्रल का मतलब होता है अंदरूनी इच्छा और फेनेटिक का मतलब होता है कट्टर एकदम। अब यहां पर आते हैं 14 में, 14 में फियर ऑफ फायर, मतलब आग से डरने वाला, आग से डरने वाले को कहते हैं आर्सेनोफोबिया, आर्सेनो, एर्सोन, एर्सोनफोबिया, एर्सोनफोबिया। अच्छा, यहां पर ये होता है, ये होता है एस्ट्रोफोबिया। एस्ट्रोफोबिया का मतलब होता है आंधी तूफान से डर लगना। एस्ट्रोफोबिया खगोल, खगोल से रिलेटेड होता है। एरहनोफोबिया, एरहनोफोबिया का मतलब होता है मैन से डरने वाला। एरहनोफोबिया का मतलब होता है मैन से डर, जिसको आदमी से डर लगता हो। क्लियर हुआ? अच्छा, 14 पे है, यहाँ पर आपको स्पेलिंग 15 और 16 में आपको स्पेलिंग ढूंढनी है कि कौन सी इनकरेक्ट है। चार दी हुई है, इसमें से एक इनकरेक्ट है, यहाँ पर भी इनमें से एक इनकरेक्ट है। ओके, 15 का आंसर है हाइजीन। ठीक है, यहाँ पर आई जो है वो ई से पहले आना था, यानी H Y G I E E N E, hygiene. अच्छा, यहाँ पर क्या है, ये जो है इसका demise, D E M I S E, ये आना था, मृत होता है इसका मतलब डिमाइज। क्लियर हुआ? अब आगे आते हैं, ये रहे काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं पी क्यू आर एस, जो यहाँ पर आप लोगों को सेंटेंस दिए हुए हैं उनको सही ढंग से उनको जचाना है। ये सारा का सारा जो है वो कॉम्प्रिहेंशन के एक तरीके से है, आपको समझ होनी चाहिए कि आप मीनिंग निकाल पा रहे हैं, उनको सही से यूज़ कर पा रहे हैं। ट्रिक आती है छोटी मोटी, जैसे मैंने बताया है उसका छोटा मोटा हम यूज़ कर लेंगे, लेकिन समझ के ऊपर ये चीज़ें। जरा पहला है सेवनटीन पे चलते हैं, चलिए एक बार खुद करके देख लीजिए। ओके, सेवनटीन के ऊपर चलते हैं। सेवनटीन्थ में है, देखिए जैसे मैंने ट्रिक कहा है, आपको ये देखना है कि यहाँ पर जो ऑप्शन दिए होते हैं ना उसमें देखना होता है कि सेंटेंस किससे शुरू हो सकता है। क्यू पी आर एस, भाई मतलब उसने तो सारे से ही दे दिया, पी क्यू मतलब कि क्यू पी आर एस सारा ही दे दिया मतलब उसने। अब यानी हमें एक एक सेंटेंस देखना पड़ेगा। देखिए, he raised his voice against idol worship, उस, उन्होंने, उसने आवाज उठाई थी आ, किसके, मूर्ति पूजा के खिलाफ आवाज उठाई थी। People are generally very open and accept social changes with a positive attitude. People जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा ओपन होते हैं और वो एक्सेप्ट कर लेते हैं सोशल चेंजेस को एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। Swami Swami Dayanand Saraswati is remembered with reverence and affection among the social reformer of the nineteen century. जो 19वीं शताब्दी थी उसमें स्वामी दयानंद सरस्वती जो थे उनको याद ही इसलिए किया जाता है श्रद्धा और प्यार के लिए सभी के सभी जो सोशल रिफॉर्मर्स में थे उनमें से। ठीक है, India is a country, India is a country which respects spiritualism much more than materialism. मतलब भारत एक ऐसा देश है जहां पर अध्यात्म की ज़्यादा वैल्यू की जाती है एज कंपेयर टू भौतिकवाद की। मतलब जो चीज़ें होती है ना, हमें ये भौतिक सुख चाहिए, उस चीज़ से ज़्यादा कंपैरिजन हमारे अध्यात्म को दिया जाता है। क्लियर? तो ये आपको मीनिंग मैंने बता दी है। अब जरा आते हैं क्यू से स्टार्ट करते हैं। जरा क्यू कह रहा है P people are generally very open and ठीक है भाई, हमने ये मान लिया, एक बार ये लगा लेते हैं हम, जो लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा ओपन होते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं सोशल चेंजेस को एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ, ठीक है। आर है इसके बाद, आर इसके बाद आ रहा है, आर कह रहे हैं he raised his voice against idol worship. कौन कौन उठा लेता है, ही कौन भाई, ही आप रेफरेंस किसका रेफरेंस दे रहे हो? फिर आप कह रहे हो S S India is a country which respect spiritualism much more than the materialism. भाई ये क्या हो रहा है? आपने पहले बोल दिया लोग ज़्यादा खुले हुए हैं, फिर आपने कहा वो उन्होंने आवाज़ उठाई थी, ये बना नहीं यहाँ पर, तो मीनिंग यहाँ पर इसका बनेगा नहीं। अच्छा पी आर पे आते हैं, पी कह रहा है he raised his voice against the idol worship, उन्होंने आवाज़ उठाई थी मूर्ति पूजा के खिलाफ। आर पे स्वामी विवेक, स्वामी दयानंद सरस्वती इज रिमेंबर्ड, स्वामी दयानंद सरस्वती को याद इसलिए किया जाता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा श्रद्धालु और प्यारे, मतलब बहुत ज़्यादा उनमें अफेक्शन था इस करके, तो यहाँ प्यार था उनके अंदर। तो यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं पी आर, भाई आप स्वामी दयानंद सरस्वती का नाम यूज कर रहे हो तो उसके बाद यहाँ पर ही आएगा ना रेफरेंस, इसको ही कर। देखिए प्रोनाउन जो होता है वो नाउन की रिपीटेशन को रोकने के लिए आता है, तो ये जो चीज़ आपने देखी ये तो नाउन लिख दिया, लेकिन ही जो है वो इसके बाद ही तो लिखा जाएगा ना, इस सेंटेंस के बाद लिखा जाएगा, तो ये यहाँ पर खत्म होगी। तो एक बात यहाँ आपने देखी, यहाँ पे आर के बाद पी आएगा, आर के बाद पी आएगा, क्योंकि देखिए स्वामी दयानंद सरस्वती इज रिमेंबर्ड, पहले इस सेंटेंस का जिक्र होगा, फिर वहां पर अगले सेंटेंस में ही का यूज होगा, क्योंकि रिपीटेशन रोकनी होगी नाउन की, तो आर के बाद पी होगा। तो आपको देखना आर पी का है, देखिए ये रहा, ये रहा आरपी। आपको और चीज देखने की जरूरत नहीं है। एक तो ये ट्रिक होगी, या एक दूसरी होगी कि आप पूरा समझ के कर लीजिए। पूरा समझ के कैसे, देखिए India is a country which respect, Bharat एक ऐसा देश है जहां पर रिस्पेक्ट की जाती है स्पिरिचुअलिज्म की एज कंपेयर टू मेटेरियलिज्म की, और यहां पर जो लोग हैं वो generally very open and accept social changes with a positive attitude के साथ वो एक्सेप्ट करते हैं। फिर स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती जी की बात हुई यहाँ पर कि उनको याद इसलिए किया जाता है क्योंकि उनके अंदर प्यार और उनकी श्रद्धा के कारण उनको याद किया जाता है, और उन्होंने आवाज उठाई थी अपनी आइडल वर्शिप की, यानी मूर्ति पूजा के खिलाफ आवाज उठाई थी। So that is the correct answer, fourth. Clear हुआ क्यों हुआ ये? क्योंकि इसमें जो थे मीनिंग हमारे सामने बहुत अप्रोप्रिएट वे से सामने आए थे। क्लियर हुआ? ओके, एटीन्थ पे चलते हैं। एटीन्थ है यहाँ पर फॉर दैट. अच्छा पहले तो ये देख लेते हैं S P R R. S P R R मतलब आपको पता है कि क्यू से तो स्टार्ट होना नहीं है। एस पी आर आर आपको पता है कि क्यू से तो स्टार्ट होना नहीं है। चलिए एक बार यहां पर आते हैं, फॉर पी से देख लेते हैं ना, पी से देख लेते हैं। For that we need people who possess not only high skill but high value as well. For that उसके लिए हमें जरूरत है लोगों की जिनके पास हो हाई स्किल, केवल हाई स्किल ही नहीं, मतलब एक वैल्यूज, उनके प्रिंसिपल, उनके सिद्धांत भी काफ़ी अच्छे हों, तो वो नहीं, मतलब भाई सब किसकी बात कर रहे हो यहाँ पर, पिछले रेफरेंस तो हमें देना पड़ेगा ना, तब ये सेंटेंस हमारे सामने खुलकर आएगा। बात किसकी हो रही है, किसके लिए हायर कर रहे हो, हमें किसके लिए बंदों की जरूरत है, तो ये तो नहीं बनेगी बात। तो एक तरीके से ये पी वाला तो यहाँ पर हम काट देते हैं, तो पी वाला हम काट देते हैं। अच्छा, हम आते हैं एस वाले पे, एस वाले पे आते हैं। एस वाला कह रहा है our aim is to evolve, हमारा जो सपना है evolve not only an affluent society, हमारा मतलब हमारा जो सपना है वो विकसित करना है केवल रिच परिवार को नहीं, but an egalitarian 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 just human and compassionate society, मतलब एक समानाधिकार व्यक्ति को भी आ, उसको दयालुता सिखाई जाए सोसाइटी के अंदर। तो यहाँ पर इसका मीनिंग ये हो गया। अच्छा ठीक है, चलो हम एम से हम ले लेते हैं। फिर पी में जाते हैं। पी कहते हैं for that we need people who possess not only high skill but high value as well. और उसके लिए हमें उन लोगों की जरूरत है जिनके पास हाई स्किल के साथ साथ वैल्यूज भी काफ़ी ज़्यादा हाई हो। बहुत सही है, मतलब एस पी तो बिल्कुल सही चल रहा है, एस पी तो बिल्कुल सही चला। अच्छा आगे है एस पी के बाद है आर। आर कह रहा है when we talk of when we talk of investing in education a question arise as as to what kind of education need to be given to the youngster. जब हम बात करते हैं एजुकेशन में इन्वेस्टिंग की, तो एक क्वेश्चन ये उठता है कि किस तरीके की एजुकेशन की हमें ज़रूरत है यंगस्टर के लिए। तो चलो ठीक है, यहाँ पर ये होगी आर। अच्छा क्यू क्या कह रहे हैं, so the need of the hour is not only high skill based education but also value inspired and value based education. देखिए बात तो बेटर ये रहेगी कि अगर ये वैल्यू की बात यहाँ पर हो रही थी ना, तो इसके बाद भी वैल्यू यहाँ पर लेके आए, तो मतलब कि एस पी के बाद क्यू ज़्यादा बेटर रहेगा। क्यू इसलिए बेटर रहेगा क्योंकि वैल्यूज की यहाँ पर बात हुई, तो आप क्योंकि यहाँ पर जिक्र हो गया ना भाई, हमारा सपना तो है विकसित करने का रिच परिवार को नहीं, यानी एक आम नागरिक को भी हम उनको मतलब अच्छे से विकसित करें, दयालुता की एक सोसाइटी हम बना पाएँ। तो वहां पर जो चीज है उसके लिए हमें एक जरूरत पड़ेगी कुछ लोगों की जिनके पास हाई स्किल के साथ साथ मतलब हाई वैल्यूज भी हों। और आज की डेट में हमें जरूरत है not only skill based education, skill based education नहीं but also value inspired and value based. भाई जरूरत है तभी हमें इनकी जरूरत आई पड़ी ना। तो पी के बाद पी के बाद क्यू बेटर रहेगा, तो आर तो आर कहाँ बचेगा, अरे आर पहले लेके आना पड़ेगा। एस पी क्यू तो कहीं है नहीं ना, एस पी क्यू तो यहाँ पर है, तो आर पहले आएगा यहाँ पर, तो फोर्थ is right answer. तो एटीन्थ का हो गया four. So in this type of question we need comprehension, मतलब कि हमें समझ की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती है यहाँ पर इन टाइप के क्वेश्चंस को करने के लिए। कुछ जगह ट्रिक की काम आ जाती है, जैसे कि किस क्वेश्चन से हमें स्टार्ट करना है, किससे नहीं करना है, तो वो चीज़ें देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं तो वहाँ पर आपकी टोटली समझ है यहाँ पर, देखिए क्लियर। फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों के लिए कि भी हाँ छोटी मोटी जो ट्रिक है उसके थ्रू हम क्वेश्चंस को सोल्व कर पाएँ। अच्छा नाइनटीन्थ और ट्वेंटीथ जो क्वेश्चन है, नाइनटीन्थ के अंदर एक्टिव पैसिव और ट्वेंटी जो क्वेश्चन है उसके अंदर डायरेक्ट इनडायरेक्ट, एक बार करके देखिए जरा। ओके, नाइनटीन जो क्वेश्चन है उसके अंदर ये है, please guide me, please guide me, simple sentence है। सिंपल सेंटेंस में हैव बीन क्या कर रहा है, वर क्यों आया, आर बीइंग क्यों आया, चीख चीख के बोल रहा है भाई मैं ही हूँ, फर्स्ट बोल रहा है, एलिमिनेशन दो नंबर फ्री के, दो नंबर फ्री के यहाँ से। अच्छा, the teacher said the earth revolves around the sun, the teacher said that, teacher said that earth is being क्यों आएगा, रिवॉल्व क्यों आएगा, हैव बीन ये रहा क्यों भाई। देखिए ये जो चीज़ होती है वो यूनिवर्सल ट्रूथ होती है भैया, धरती जो है वो घूमती तो है सूरज के चारों तरफ, तो ये ना तो कल घूम रही थी, ना ये आज घूम रही है, ना आने वाले टाइम में, ऐसा तो नहीं होगा ना भाई पहले घूम रही थी अब नहीं घूमेगी, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो ये जो चीज़ होती है ना ये यूनिवर्सल ट्रूथ होती है, और यूनिवर्सल ट्रूथ होता है वो इनडायरेक्ट में बदलता ही नहीं है, सेम टू सेम रहता है। तो the earth revolves around the sun, तो right, the right answer is second. Clear? ये भी दो नंबर के फ्री फंड के हैं देखे जाए तो, ठीक है। कुछ एक चीज़ों में आप लोगों को समझने की जरूरत है, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसके अंदर आप इजीली क्वेश्चन ले सकते हैं। देखिए ये वाला आपके सामने जो फिलर है, इसके अंदर जो है आपके जो पैराग्राफ दे रखा है पढ़ना है, क्वेश्चंस आपके नीचे यहाँ पर दिए हैं, आपको क्वेश्चन में से एक ऑप्शन आपको छांटना है कि क्या आना है। देखिए पहला जो क्वेश्चन है, the dash of energy in India are met from both commercial and non commercial source. देखिए जो एनर्जी है भारत की वो हमें मिलती है कमर्शियली भी और नॉन कमर्शियल सोर्स से भी। अच्छा कैसे? Recruitments, the requirements of energy, या फिर the source of energy in India, या फिर अवेलेबिलिटी, या लेसन। लेसन का मतलब होता है कम, तो ये तो भैया आएगी ही नहीं, आएगा ही नहीं फोर्थ। तो यहाँ पर जो आएगा द रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट है जो एनर्जी की भारत में, वो हमें कहाँ से मिलती है? मैट हमें कहाँ से मिलती है? अरे अवेलेबिलिटी क्यों लगाओगे, अवेलेबल थोड़ा है, हमें रिक्वायरमेंट पड़ रही है उस चीज़ की, वो कहाँ से मिल रही है हमें, वो कहाँ से मिल रही है हमें? कॉमर्शियल सोर्स से भी और नॉन कॉमर्शियल सोर्सेज से भी। क्लियर? तो यहाँ पर हो गया हमारे सामने फर्स्ट का, यहाँ पर हो गया वन आ गया, यहाँ पर, यहाँ पे वन आ गया। क्लियर? अच्छा अगला जो क्वेश्चन कह रहा है, the most dash source of energy today are coal and natural gas, hydro electricity and nuclear power. The most dash, ठीक है, ओके, द, अरे कुछ गलत हो गया क्या, एंड नॉन कमर्शियल, कुछ कुछ गड़बड़ हो गया, एक मिनट एक minute, the most dash source of energy, शायद कुछ गड़बड़ हो गया यहाँ पे, एंड नॉन द मोस्ट, अच्छा यहाँ पर कुछ होना था, अच्छा अच्छा अच्छा, शायद मेरे मेरे से ही जो ये मैं लेके आया हूँ गड़बड़ हुई है। Dash non commercial the most यहाँ पर आना था, इसके बाद क्या है, क्या मैं सही हूँ क्या? अरे मुझसे ही कुछ गड़बड़ नहीं हुई, कुछ नहीं हुई, ठीक है ठीक है ठीक है, द मोस्ट पे ही है, ठीक है। यहाँ पर आइए जरा, the the most dash source of energy today are coal and natural gas. भाई मोस्ट आपको पता है, द मोस्ट आपके सामने इनसिग्निफिकेंट और एक्सपेंसिव तो नहीं आएगा। The most important source of energy आज की डेट में क्या है, जो आज की डेट में है, the most important source of energy today are coal and natural gas, तो ये चीज़ें हैं, hydro electricity and nuclear power, तो इंपॉर्टेंट सोर्स तो ये हो गया यहाँ पे, इसका आंसर आ गया थर्ड। देखिए वाइटल भी आ सकता है, वाइटल का मतलब भी इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन SSC ने इसको थर्ड करेक्ट किया है। Would be it is वाइटल और important both are correct, but SSC ने ये इंपॉर्टेंट सही किया है, क्योंकि वाइटल का मतलब आप देखेंगे ना तो वाइटल का मतलब ही इंपॉर्टेंट ही होता है। क्लियर। अच्छा, अब यहाँ पे यहाँ पे आते हैं। ऑन द अदर हैंड, यहाँ पर बोलते हैं on the other hand fire firewood, cow dung, cow dung cake and vegetable waste etcetera dash non commercial form of energy. देखिए इन चीज़ों को मिलाकर ही तो एक नॉन कमर्शियल एनर्जी बन रही है ना। किसको आ, आपने मिलाया, इसको फायरवुड को, लकड़ी को, काउ डंग को, गोबर के जो उपले होते हैं उनको, और वेजिटेबल के वेस्ट को मिलाकर एक नॉन कमर्शियल सोर्स बनती है। तो इनको मिलाया गया है, इनको इकट्ठा किया गया है। देन तो क्या किया गया है, कॉन्स्टिट्यूट्स, कॉन्स्टिट्यूट्स। तो कॉन्स्टिट्यूट्स यहाँ पर इसका बेस्ट आंसर होगा। मिक्स नहीं होगा, कोलेबोरेट नहीं होगा, कोलेबोरेशन थोड़ा ना करो, कंपनी थोड़ा ना कोलेबोरेशन करने बैठोगे यहाँ पे। तो कॉन्स्टिट्यूट, इनको मिलाकर जो चीज़ बनती है वो नॉन कमर्शियल सोर्स में आती है ना। First is the right answer for this question. Okay, आते हैं। While non commercial, while non commercial form of energy dash demand. अच्छा, नॉन कमर्शियल क्या करती है, need, meet, shed, rest. Then while non commercial form of energy meet, meet demand, while non commercial energy क्या करती है, मीट करती है डिमांड को। क्लियर यहाँ पे। अच्छा, coal is the dash source of, अच्छा यहाँ पर है, coal is the dash source of commercial energy in India. भाई कैसा है, स्मॉलेस्ट है, हार्डेस्ट है, लार्जेस्ट है, हैवीएस्ट है। ये मैंने स्पेस दे दिया बीच में, टी इसके साथ आना था। हैवीएस्ट है या फिर कैसे भैया, लार्जेस्ट है, लार्जेस्ट है तो यहाँ पर इसका आंसर आ गया थर्ड। तो ये हो गया आपके सामने 25 क्वेश्चन, एट्थ अगस्त सेकंड शिफ्ट को आया पेपर CGL का प्री। क्लियर हुआ आपको। इस वीडियो से रिलेटेड जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी, टेलीग्राम में एक लिंक दिया मिलेगा, उसका क्या कहते हैं टेलीग्राम, अरे कुछ उल्टा ही बोल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ भी मिल जाएगी, फेसबुक ग्रुप का भी है, फेसबुक पेज का भी है, जो आपको अच्छा लगे वो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, बेस्ट है आपके लिए। पीडीएफ मिल जाएगी। और हाँ, वीडियो पसंद आई है तो क्या कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। देखिए तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपके लिए मेहनत हो रही है तो इतना तो बनता ही है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अच्छा, और ज़्यादा ही पसंद आ गई है तो भैया क्या करो, शेयर कर दो यार अपने दोस्तों के साथ, अपने ग्रुप में, अपने जहाँ पर भी भाई बंधु बैठे हैं उन सबको नॉलेज बांटेंगे तो बढ़ेगी। क्लियर हुआ। Thank you for watching this video.